नमस्कार, आप देख रहे हैं शाहबाद जोन न्यूज़ और यूनिवर्सल न्यूज़ एजेंसी। अभी हमारे साथ चैनपुर प्रखंड के मदुरना पंचायत के होने वाले भावी मुखिया प्रत्याशी अवधेश सिंह जी हैं, जो इनका जीवन काल काफ़ी सफ़र किया है। शिक्षक से शुरुआत किए और प्रिंसिपल तक पहुंचकर रिजाइन देकर जो है आज समाज सेवा में इनकी सोच बनी हुई है। इसी कड़ी में लोगों के कहना है कि अवधेश सिंह जो अपनी गांव की मान सम्मान, अपने पंचायत के मान सम्मान बचाने के लिए आज जो है पंचायत के मुखिया के कुर्सी पर उसकी तैयारी कर रहे हैं, जो कि काफ़ी इनके साथ गांव के लोगों को भी समर्थन मिलते रहता है। यही नहीं, आपको हम बता दें कि अवधेश सिंह जी हरिश्चंद्र डिग्री कॉलेज वाराणसी में सचिव पद पर भी रहकर विद्यार्थियों का सेवा किए हैं, जो काफ़ी इनका कार्यकाल लोकप्रिय रहा है और लोगों के सुख दुखों में रहा है। तो इनको देखते हुए पंचायत की जनता ने इनको जो है उस मुखिया प्रत्याशी को बीच ला रही है, जिस जिनके मतलब टक्कर से हो सके कि यह पंचायत का भविष्य बदलेगा। इसी कड़ी में मैं आप दर्शकों को अभी अवधेश सिंह जी से मिलाते हैं, जो कि प्रिंसिपल से इस्तीफा देकर आज गांव समाज में आए हैं। अभी हम मदुरना गांव में हैं, अभी आप देख सकते हैं। देखिए प्रिंसिपल जी से मैं जानना चाहूँगा कि आपका जीवन काल किस तरह से संघर्षमय बीता है।
मेरा जीवन बहुत संघर्षमय रहा है, लेकिन संघर्ष के साथ साथ बुलंदियाँ चूमना मेरा एक उद्देश्य रहा है। और मैं जहाँ भी पहुँचा, अपनी बुलंदी तक पहुँचा, जहाँ तक कि अंतिम शिखर किसी को मान के लोग चलते हैं। और उस शिखर तक पहुँचने के लिए मुझे जो भी करना पड़ा, भीख मांगनी पड़ी तो भीख मांगा, और प्रेम से बात करनी पड़ी तो प्रेम से बात किया, जो देना लेना हुआ वो भी मैंने दिया लिया, लेकिन मैंने कब मैं कभी भी पीछे मुड़ करके देखने का काम आज तक नहीं किया है मैंने।
रह गई बात, अगर पंचायत की बात कर रहे हैं तो पंचायत में मेरा एक ही उद्देश्य है कि जो काम किसी मुखिया द्वारा या किसी सरकारी अधिकारी द्वारा संभव नहीं है, वो भी मैं कर दूँगा। ये मेरा वादा है ग्रामीण जनता के साथ। और इसके बाद यदि और कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं आप। अब इससे बढ़िया क्या चाहिए? रह गई पानी निकासी। हर गाँव की पानी निकासी की समस्या है, जो कि भूतपूर्व मुखिया ने कभी नहीं किया या पूर्व के मुखिया लोगों ने किसी ने नहीं किया। इवन ब्लॉक के लोगों ने या जिला स्तर के लोगों ने भी नहीं किया है, लेकिन पानी निकासी या जहाँ पर ग्रामीण जनता के लिए सड़क की आवश्यकता है, जो कि सरकारी महकमा द्वारा नहीं किया जा सकता, वो भी मैं करके दिखा दूँगा। ये मैं, मेरा ये वादा है पूरी ग्रामीण जनता के साथ। और इसी के साथ मैं ये भी बता दूँ कि लोग जीतते हैं, मुखिया बनते हैं, इलेक्शन लड़ते हैं, इसलिए कि उनको पैसा लूटना है और लूट करके अपना घर बसाना है, लेकिन मेरे लिए इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। मेरे लिए पैसा लूटना तो गोली मारिए, उस पैसे का एक कण भी मेरे लिए पाप के समान होगा। और रह गई बात, लोग जीतते हैं, उनके पास पैसा आता है, ज़मीन बनती है, लेकिन हो सकता है कि मेरी ज़मीन दो चार बीघे दान में चली जाए इस इलेक्शन जीतने के बाद। धन्यवाद।
अभी आप जो है अपने पंचायत के वासियों की जनता को क्या संदेश देना चाहेंगे?
ग्रामवासियों को या जनता जो ग्राम पंचायत की है, उसको संदेश यही होगा कि एक अच्छे उम्मीदवार को चुने और मैं क्या कर सकता हूँ। मैं जनता है, जनता का काम है, जनता अपने रास्ते पर खुद चले, जनता का भला अपने स्वयं सोचती है तो मुझे वोट दे, न सोचती हो न दे। ये उसका कर्तव्य है, मेरा कर्तव्य नहीं है। मेरा कर्तव्य जो मेरी सोच है, मैंने आपको अपनी सोच बता दिया। जनता का कर्तव्य जो होता है, जनता अपनी पूरा करे। और जनता को चाहिए, मेरे विचार से जनता को चाहिए कि एक स्वच्छ प्रतिनिधि को चुने, जो उनकी कमीशन ये इंदिरा आवास में जो घुसखोरी चलती है उसको रोक सके। नहीं तो मैं जानता हूँ, मुझे पता चला है कि पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये एक एक इंदिरा आवास में लोग देते हैं, लेकिन मैं उस इंदिरा आवास में एक पैसा अगर किसी का लग जाएगा तो मैं उसके लिए जिम्मेदार अपने को स्वयं मानूँगा और उसके लिए जो भी करना होगा मैं करूँगा। मैं अभी मैं हाल में देखा कि दो हज़ार रुपये पर शौचालय लगा है। ये कौन सा तरीका है लूटने के लिए? एक आंकड़ा के मुताबिक अगर एक मुखिया अगर पर ये क्या कहते हैं, एक पंचायत में एक हज़ार मकान बना है और पच्चीस हज़ार रुपया पर कैंडिडेट लिया गया है, मतलब अगर जोड़ा जाएगा तो पच्चीस लाख, दो करोड़ पचास लाख रुपए होता है। इतना रुपए का बंदरबांट होता है सिर्फ इंदिरा आवास में। ग्रामीण जनता क्या भूखों मरेगी? सरकार योजनाएँ बनाती है इसीलिए बनाती है क्या?
लोगों का कहना है कि इस तरह के आरोप तो झूठे भी लगाया जाता है अपने बदनाम करने के लिए।
झूठे <laughs> भाई जी, झूठे नहीं लगाए जाते, ये आरोप कटु सत्य है। हाँ, जनता डर के मारे बोलती नहीं है कि बोलेंगे तो मेरा इंदिरा आवास रुक जाएगा, बोलेंगे तो मेरा शौचालय रुक जाएगा, बोलेंगे तो मेरा सेट रुक जाएगा। इस डर के मारे कमीशन दे करके अपना काम करती है, कौन नहीं जानता है, हैं?
कोई भी सरकार रही हो, यही होता है, हर जगह होता रहा है, लेकिन हाँ उसके लिए संघर्ष करना पड़ेगा। हो सकता है कि इसके लिए मुझे धरना देना पड़े, प्रदर्शन करना पड़े, हो सकता है कि आमरण अनशन तक जाना पड़े, लेकिन मैं करूँ, करूँगा।
क्या मतलब आप अगर प्रतिनिधि बन जाते हैं तो ये सब जो है आने वाला भ्रष्टाचार में पर सौ में सौ परसेंट रोक लगेगा?
एकदम इसकी मैं गारंटी देता हूँ कि सौ परसेंट रोक लगेगा, उसके लिए मेरी जान चली जाएगी, मैं दे दूंगा। उसके लिए आमरण अनशन, मैं बोल रहा हूँ ना कि आमरण अनशन करना पड़े तब भी मैं करने के लिए तैयार बैठा हूँ। मेरी जान जाने के बाद ही कोई जो होगा इन लोगों से एक भी पैसा ले लेगा।
लेकिन आपके शासनकाल में इस तरह के नहीं हुए।
नहीं होगा, नहीं होगा, कभी नहीं होगा।
प्रिय दर्शकों, अभी आपको एक ऐसे शख्स से मिलाए हैं, आप उन्हीं के मुखार बिंदु से सुने कि अगर सत्ता हाथ में आती है तो पंचायत के जनता को, सरकार के योजनाओं को ज़मीन पर उतारने के लिए चाहे जो भी कोर कसर करना पड़ेगा इनके द्वारा किया जाएगा। आप हमारे चैनल को देखने के लिए बहुत बहुत बधाई हो।